नमस्कार दोस्तों, इंडिया I Q में आपका स्वागत है। आपको लगता है कि दो हज़ार चार से दो हज़ार चौदह तक देश में congress की सरकार थी, तो आप गलत है, क्योंकि उस समय UPA की सरकार थी। और अभी भी आपको लगता है कि देश में bjp की सरकार है, तो भी आप गलत हैं, क्योंकि अभी देश में NDA की सरकार है। आपने कई बार सुना होगा कि UPA सरकार में घोटाले हुए, तो कई बार मोदी जी को भी ये कहते हुए सुना होगा कि देश में राजग की फिर से सरकार बनेगी, NDA की फिर से सरकार बनेगी। अब आपके जहन में सवाल उठा होगा कि एनडीए और UPA में अंतर क्या है, NDA क्या है, UPA क्या है। तो आज इसी पर बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपने अभी तक अगर हमारे चैनल इंडिया I Q को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि इन दोनों यानी कि एनडीए और UPA में से आप किसको सपोर्ट करते हैं और आपको क्या लगता है अगले चुनाव में देश में किसकी सरकार बनेगी, एनडीए की सरकार बनेगी या UPA की। चलिए दोस्तों, सबसे पहले UPA और NDA की फुल फॉर्म समझते हैं। UPA की फुल फॉर्म है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, जिसे शॉर्टकट में हम UPA कहते हैं या हिंदी में कहें तो सप्रसंग संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, जिनकी अध्यक्षा सोनिया गांधी हैं, जो पहले congress की राष्ट्रीय अध्यक्ष थी। मौजूदा वक्त में congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है, इसका जवाब भी आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। अब बात करते हैं NDA के फुल फॉर्म की। NDA की फुल फॉर्म होती है national democratic alliance, N D A, जिसे हिंदी में राजग कहते हैं, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। इन दोनों में NDA पहले बना। कैसे बना, कहानी सुनिए। देखिए दोस्तों, उन्नीस सौ नवासी के चुनाव में जिस वक्त बोफोर्स घोटाले की देश में चर्चा थी तो राजीव गांधी की congress चुनाव हार गई, लेकिन बहुमत किसी को नहीं मिला। जनता दल को ज़्यादा सीटें मिली थी, तो bjp और जनता दल के साथ में कई दूसरी पार्टियों ने मिलकर सरकार बनाई। फिर पी वी नरसिम्हा राव के समय में उन्नीस सौ इक्यानवे में congress बहुमत से थोड़ी पीछे रही, तो कुछ एक दो दूसरी पार्टियों ने सपोर्ट कर दिया और congress की मजबूती से सरकार बन गई। उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में किसी को बहुमत नहीं मिला। bjp एक सौ इकसठ सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनी। राष्ट्रपति जी ने वाजपेयी जी को शपथ भी दिला दी और संसद में बहुमत साबित करने को बोल दिया। बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर का आंकड़ा चाहिए था, लेकिन bjp के साथ आने को कोई तैयार नहीं था। बड़ी मुश्किल से वाजपेयी जी एक सौ बानवे के आसपास आंकड़ा पहुंचा सके और आखिर वाजपेयी ने पंद्रह दिन के बहुमत के अल्टीमेटम से दो दिन पहले ही तेरह दिन के समय में ही इस्तीफा दे दिया। फिर देवगौड़ा प्रधानमंत्री बने।
फिर इंद्र कुमार गुजराल प्रधानमंत्री बने। इन दोनों से जब congress ने समर्थन वापस ले लिया तो दोनों की सरकार गिर गई और फिर देश में नए चुनाव हुए। अब उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव हुए। इस बार वाजपेयी जी को पता था कि bjp को पूरा बहुमत मिलेगा नहीं, तो उन्होंने क्या किया, चुनाव से पहले ही कई पार्टियों के साथ समझौता किया कि हम मिलकर चुनाव लड़ेंगे और कई पार्टियों को मिलाकर एक गठबंधन बनाया और नाम दिया नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, शॉर्ट में एनडीए या हिंदी में कहें तो राजग, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। उन्नीस सौ अट्ठानवे के चुनाव में भी एनडीए की सरकार बनी। फिर जब जयललिता अलग हुई तो तेरह महीने बाद वाजपेयी जी की सरकार गिर गई, या कहे कि एनडीए की सरकार गिर गई। उन्नीस सौ निन्यानवे के चुनाव में एनडीए की फिर से सरकार बनी। तब तक देश में एक ही गठबंधन था, congress की तरफ से या दूसरी पार्टियों की तरफ से कोई गठबंधन नहीं था और congress को लगता भी था कि उसे गठबंधन की ज़रूरत नहीं है। अब उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद में आए दो हज़ार चार के चुनाव। वाजपेयी जी कहे या फिर एनडीए का गठबंधन, ये चुनाव हार गया, लेकिन congress को भी बहुमत नहीं मिला। तो फिर चुनाव के बाद congress को भी बाकी दलों के साथ मिलकर एक गठबंधन बनाना पड़ा, क्योंकि वो congress सरकार बनाना चाहती थी। सबसे बड़ी पार्टी congress थी और एक गठबंधन बनाया जिसमें सपा थी, बसपा थी, ममता बनर्जी की टीएमसी थी, तमिलनाडु की डीएमके थी, ऐसी कई दूसरी पार्टियां भी थी। इस गठबंधन का नाम रखा गया United progressive alliance U P A, जिनकी अध्यक्षा बनी सोनिया गांधी। यानी कि एनडीए bjp के साथ वाला गठबंधन है जिसमें भी कई पार्टियां हैं, और यूपीए congress के साथ वाला गठबंधन है और उसमें भी कई पार्टियां हैं। तो दोस्तों ये था यूपीए और एनडीए में अंतर। आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि अगले लोकसभा चुनाव में इस देश में किसकी सरकार बनेगी, एनडीए की बनेगी या यूपीए की बनेगी। हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास के बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे।